Hello students, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम आपके बीए फिफ्थ सेमेस्टर के इंग्लिश लिटरेचर के पेपर नंबर वन के यूनिट नंबर सेवन का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर देखने वाले हैं एग्जाम दो हज़ार पच्चीस के लिए। तो जो भी मेरे प्यारे स्टूडेंट्स बीए फिफ्थ सेमेस्टर में इंग्लिश लिटरेचर पढ़ते हैं तो आज की यह वीडियो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, जो न्यू सिलेबस है आप लोगों का इंग्लिश लिटरेचर या फिर किसी भी सब्जेक्ट का, तो वो मैंने पूरा कंप्लीट करा दिया है एक से लेकर आठ तक की units, paper number one and paper number two दोनों की। तो पेपर नंबर वन में आपको पढ़ना है classical literature and history of English literature, यही आपके पेपर का टाइटल है। तो यूनिट नंबर सिक्स तक ऑलरेडी मैंने जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं वो मैंने अपलोड कर दिया है, सब पर मैंने सेपरेट वीडियो अपलोड की है। यूनिट नंबर वन से कैसा क्वेश्चन आएगा, टू से थ्री फोर फाइव सिक्स से कैसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। आज के इस वीडियो में हम यूनिट नंबर सेवन का देखने वाले हैं। यूनिट नंबर सेवन में आपको पढ़ना है the romantic age and nineteenth century. तो इसमें जितना भी एज था उसमें जितने भी चीज़ें हैं, जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं वो आपके किस तरह से एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं वो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे। इसके पहले की सभी वीडियोस को देख लीजिएगा आप लोग, प्लेलिस्ट को चेक करके। मैं महासंग्राम वीडियो भी जल्द अपलोड करूंगी, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर देखेंगे, शॉर्ट वेरी शॉर्ट, उसके बाद शॉर्ट लॉन्ग कैसा आएगा वो सब आपको बता दिया जाएगा। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मैं सभी पर वीडियोज़ अपलोड कर रही हूँ। सभी यूनिवर्सिटी के लिए है, चाहे आप फिर किसी भी यूनिवर्सिटी में हो, सभी के सिलेबस में यही प्रिस्क्राइब्ड है, आपको यही पढ़ना है, सब कुछ रट लो, हंड्रेड परसेंट यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन ज़रूर आएगा। देखिए, आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, what do you know about Victorian age. आप विक्टोरियन वेज एज के बारे में क्या जानते हैं? तो this is very important question. देखिए, हर एक एज से कैसे क्वेश्चन आएगा वही सब मैं आपको बता रही हूँ, पूरा आंसर भी आपको दे रही हूँ ताकि आप लोग अच्छे से एग्जाम की तैयारी कर लें। The Victorian age was essentially the age of prose and novel. Victorian age essentially यानी कि मूलतः प्रोज और नॉवेल का एज था। The novel in this age, इस एज में जो नॉवेल थी, fills a place which drama held in the days of Elizabethan. The novel in this age, Victorian age में नॉवेल ने fills a place which drama held in the day of Elizabeth. Elizabeth age में जिस तरह से ड्रामा ने अपना जगह बना लिया था, एक अपना उसका ऊंचा स्थान हो गया था। एलिजाबेथ एज में आप देखेंगे कि ड्रामा बहुत ज़्यादा लिखा जा रहा था। विलियम शेक्सपियर ने भी बहुत ज़्यादा ड्रामाज लिखे एलिजाबेथन एज में। उसके बाद विक्टोरियन एज में ड्रामा की जगह नॉवेल लेता है। जिस तरह एलिजाबेथ एज में ड्रामा अपना स्थान बनाता है, जगह बनाता है, वैसे ही विक्टोरियन एज में नॉवेल अपनी एक अच्छी और स्पेशल जगह क्रिएट करता है।
अब आपका अगला क्वेश्चन देखिए, differentiate between the romantic and the Victorian literature. आपको romantic literature and Victorian literature में डिफरेंस अच्छे से तैयार रखना है, क्योंकि ये डिफरेंस आपसे ज़रूर पूछेगा कि क्या डिफरेंस है romantic literature and Victorian literature में। The Victorian literature differs from the romantic tradition in various way. जो विक्टोरियन लिटरेचर है डिफर है यानी अलग है फ्रॉम the romantic tradition से। रोमांटिक जो परंपराएं हैं उनसे वेरियस वेज यानी कि विभिन्न तरीकों से, उन विभिन्न परंपराओं से ये अलग है। In the Victorian era, era का मतलब होता है युग, तो विक्टोरियन एज में romanticism no longer implied an attitude of revolt against conventional modes. देखिए विक्टोरियन एज में रोमांटिक रोमांटिसिज्म का मतलब अब पारंपरिक पारंपरिक तौर तरीके के अगेंस्ट विद्रोह का रवैया नहीं रहा। तो ये इनके बीच डिफरेंस है, आप इसको तैयार कर लीजिएगा। आपका नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, how did the Victorian era influence poetry. This is very important, hundred percent note कर लो, हंड्रेड परसेंट नोट कर लो, टॉप लेवल का क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपका कह रहा है how did the Victorian era influence poetry. Influence का मतलब प्रभावित करना, तो how did कैसे विक्टोरियन एरा ने पोएट्री को प्रभावित किया, विक्टोरियन एज में पोएट्री कैसे लिखी गई, किस तरह से वो इन्फ्लुएंस हुई। While the novel was dominant form of literature during the Victorian era. Victorian age में जो नॉवेल था वो डोमिनेंट फॉर्म था, सबसे ज़्यादा प्रमुख फॉर्म था, मतलब सबसे ज़्यादा लिखा जाने वाला अगर कुछ फॉर्म था तो वो क्या था, नॉवेल था। Poets continued to experiment with style and methods of storytelling in their poems. तो उस टाइम विक्टोरियन एज में जो पोएट्स थे जो पोएट्स थे जो पोएट्रीज को लिख रहे थे, उन्होंने कंटिन्यू रखा, जारी रखा एक्सपेरिमेंट करना यानी कि प्रयोग करना, स्टाइल एंड मेथड, उन सभी स्टाइल एंड मेथड्स को, उन सभी शैली और तरीके को of story telling in their poems, मतलब जिस तरह से नॉवेल नॉवेल लिखा जा रहा था विक्टोरियन एज में, तो कहानी की तरह ही राइटर्स ने, जो पोएट्स थे उन्होंने भी पोएम्स को लिखना शुरू किया। उनमें वो वही मेथड और स्टाइल यूज़ करते थे जो एक स्टोरी में होती थी। अब आपका अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, what are the two kinds of poetry in Victorian poetry. What are the two kinds, दो टाइप्स कौन से हैं, दो प्रकार कौन से हैं पोएट्री के इन विक्टोरियन पोएट्री में।
Victorian poetry में दो प्रकार की पोएट्री कौन कौन सी हैं? The Victorian poetry is divided into two main groups of poetry. जो विक्टोरियन पोएट्री थी उसको डिवाइड कर दिया गया था टू मेन ग्रुप में पोएट्री के। मतलब विक्टोरियन एज की पोएट्री को दो भागों में बांट दिया गया था। फर्स्ट था the high Victorian poetry and second था प्री रिफाइलाइट मूरल। तो ये टू टाइप्स की पोएट्रीज थी विक्टोरियन एज की। अब देखिए आपका नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, what is the most prominent form of drama in the Victorian age. मो देखिए ड्रामा तो आप देखेंगे कि एलिजाबेथ एज में था, लेकिन विक्टोरियन एज में कौन सा ड्रामा डोमिनेंट था? डोमिनेंट मतलब प्रमुख था, फेमस था। डोमिनेंट फॉर्म कौन सी थी ड्रामा की विक्टोरियन एज में? इन ब्रिटेन, ब्रिटेन में melodrama became the most popular kind of theatrical entertainment for the most of the nineteenth century. Melodrama form जो थी ड्रामा की वो बन जाती है मोस्ट पॉपुलर काइंड, सबसे ज़्यादा एंटरटेनमेंट देने वाला लोकप्रिय नाटक बन जाता है मेलो ड्रामा नाइनटीन्थ सेंचुरी में। ए पीरियड, एक समय था, when more people, सबसे ज़्यादा लोग went to the theatre, theatre में जाते थे, than at any time in history. इतिहास की बात करें तो वो वो समय था जब किसी भी समय की तुलना में सबसे अधिक लोग थिएटर देखने जाते थे। और कौन सा ड्रामा? मेलो ड्रामा, जो कि नाइनटीन सेंचुरी में लोगों के एंटरटेनमेंट का एक अच्छा लोकप्रिय साधन बन गया था। और उस टाइम हिस्ट्री के हिस्ट्री में अगर हम कंपैरिजन करें तो उस टाइम में सबसे ज़्यादा लोग थिएटर देखने विक्टोरियन एज में जाते थे, मेलो ड्रामा को देखने। तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट फॉर्म है ड्रामा की जो विक्टोरियन एज में फेमस हुई थी। तो वो क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप अच्छे से तैयार रखिएगा। चलिए अब आपका अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। Who are the most significant writers of the Victorian drama? Significant writer कौन से थे विक्टोरियन ड्रामा के? विक्टोरियन एज में जो ड्रामा लिखने वाले राइटर्स थे उनमें से सबसे ज़्यादा सिग्निफिकेंट महत्वपूर्ण राइटर कौन थे? नोट कर लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। The dominant playwrights, playwrights का मतलब ड्रामा लिखने वाले लेखक, during the Victorian period were, during यानी दौरान, विक्टोरियन पीरियड के दौरान जो फेमस प्रमुख प्ले राइट्स थे उनमें थे हेनरी आर्थर जोन्स, सेकेंड थे Arthur Pinero, Oscar Wilde and G B Shaw. G B Shaw का पूरा नाम था जॉर्ज बर्नार्ड शॉ। आप लोगों ने भी ये थर्ड सेमेस्टर में इनका ड्रामा पढ़ा भी है, बहुत अच्छा ड्रामा है आर्म्स एंड the man, आप लोगों ने पढ़ा है, मुझे तो बहुत पसंद है, मैंने आपको पढ़ाया भी था थर्ड सेमेस्टर में, तो आपको याद होगा तो अच्छी बात है, नहीं याद होगा तो आप देख लीजिएगा क्योंकि ड्रामा बहुत अच्छा था जॉर्ज बर्नार्ड शॉ का। तो ये सारे विक्टोरियन एज के फेमस डोमिनेंट ड्रामाटिस्ट थे, तो नोट कर लीजिएगा।
अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन है name a few women novelist of Victorian age. अब वुमेन नॉवेलिस्ट के नाम बताइए विक्टोरियन एज की। तो ये विक्टोरियन एज में वो कौन सी वुमेन थी, मतलब महिलाएं जो नॉवेल लिखती थी। तो जो फेमस नॉवेलिस्ट थी, जो लेडी थी, महिलाएं थी, उनमें से देखिए the Victorian era is known for the galaxy of female novelist. जो विक्टोरियन एज है वो जाना जाता है known for the galaxy of female novelist. वो फीमेल नॉवेलिस्ट की गैलेक्सी के लिए जाना ही जाता है Victorian age. That it threw up four important women novelist are as fellow follows. First है चार्लोटे ब्रोंटे, देखिए ये इंग्लिश नॉवेलिस्ट थी। सेकेंड है इमिली ब्रोंटे। देखिए Charlotte Bronte and Emily Bronte दोनों सिस्टर थी और जो लोग विक्टोरियन एज की नॉवेलिस्ट थी। थर्ड है मिसेस गॉस्केल, फोर्थ है जॉर्ज इलियट। तो ये फोर इंपॉर्टेंट वुमेन नॉवेलिस्ट है विक्टोरियन एज की। अब नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं, what were the positive effects. Positive effect क्या थे ऑफ इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन, यानी कि औद्योगिक क्रांति का on Victorian age. Victorian age पर इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन का क्या पॉजिटिव इफेक्ट पड़ा था? इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन तो आप जानते ही हैं कि जो इंग्लैंड में सबसे पहले हुआ था और विक्टोरिया जो महारानी विक्टोरिया थी वो इंग्लैंड की ही महारानी थी। तो विक्टोरियन एज में इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन का क्या इफेक्ट पड़ा था, पॉजिटिव इफेक्ट आपसे पूछ रहा है। तो आपका आंसर है the industrial revolution had many positive effects. तो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन के बहुत सारे पॉजिटिव इफेक्ट्स पड़े थे विक्टोरियन एज में। फर्स्ट था इंक्रीज इन वेल्थ। वेल्थ मतलब होता है धन, मनी। इंक्रीज मतलब बढ़ना, तो लोगों के मनी भी इंक्रीज होती है, बढ़ती है, क्योंकि आप देखेंगे जब इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन इंग्लैंड में होती है तो सबसे पहले वहीं हुई थी। तो वहाँ के जो बड़े बड़े पूंजीपति थे उन्होंने बड़े बड़े उद्योग धंधे व्यापार स्थापित किए और अमीर से अमीर बनते चले गए। उनके पास मनी की कोई कमी नहीं थी, तो उनके वेल्थ में मतलब इंक्रीज होता है। The production of goods, अलग अलग तरह के गुड्स का प्रोडक्शन होता है। गुड्स का मतलब सामान, वस्तुएं। And the standard of living, और लोगों का जो लिविंग था, लाइफ स्टाइल थी, वो स्टैंडर्ड हो जाती है। तो विक्टोरियन एज में इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन का ये सारे पॉजिटिव इफेक्ट पड़े थे कि लोगों के धनों में वृद्धि हुई, लोगों की लाइफ स्टाइल काफ़ी अच्छी हो गई, सुधर गई। एंड जो गुड्स ऑफ जो प्रोडक्शन हो रहा था गुड्स का, वस्तुओं का, उससे लोगों की जो नीडेड थी वो अच्छे से पूरी होती थी। तो I hope कि आप समझ गए होंगे और ये सारे क्वेश्चन आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो आप नोट कर लीजिएगा।
आपका अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं, what is meant by pre Raphaelite poetry. Raphaelite poetry के बारे में आप क्या जानते हैं? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट मैं यहाँ लिख देती हूँ, आप नोट कर लीजिए। टॉप लेवल का ये क्वेश्चन है आपके लिए, this is very important, क्योंकि देखिए आपके वेरी शॉर्ट में ना ये क्वेश्चन पूछता है, आपसे ये क्वेश्चन पूछ देगा डिफाइन प्री राफेलाइट पोएट्री या फिर what do you understand by pre Raphaelite poetry. तो प्री राफेलाइट पोएट्री के बारे में आप क्या जानते हैं, आपको पता होना चाहिए। तो देख लीजिए, आपका आंसर बहुत इंपॉर्टेंट है। The pre Raphaelite were a loose and baggy collective of Victorian poets. देखिए प्री राफेलाइट विक्टोरियन एज के पोएट्स के लिए एक ढीला ढाला समूह है, पेंटर्स का, इलस्ट्रेटर्स का एंड डिज़ाइनर्स का। मतलब प्री राफेलाइट समझ लीजिए एक ग्रुप है ढीला ढाला जिसमें पोएट्स हैं, पेंटर्स हैं, इलस्ट्रेटर मतलब पेंटर भी होता है, डिज़ाइनर हैं। Whose tenure lasted from eighteen forty-eight to roughly the turn of the century. तो जो प्री राफेलाइट विक्टोरियन लेखकों का, डिज़ाइनर का, पेंटर्स का, पोएट्स का एक ढीला ढाला सा ग्रुप है, हुज टेन्योर लास्टेड, जिसका जो कार्यकाल था मतलब टाइम पीरियड था वो अठारह सौ अड़तालीस से लेकर के लगभग इसी सदी के अंत तक चला था। तो ये एक ग्रुप है प्री राफेलाइट पोएट्री, तो आप इसको याद रखिएगा। इसमें पोएट्स थे, विक्टोरियन एज के पोएट्स, पेंटर्स, डिज़ाइनर सभी थे। तो ये सारे आपके वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इनको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। और ऐसे ही हम आपकी हर एक सब्जेक्ट की क्लास चैनल पे लगातार अपलोड कर रहे हैं, सभी सब्जेक्ट की तैयारी अच्छे से कराई जा रही है, तो आप लोग अच्छे से तैयारी कीजिए। इंग्लिश लिटरेचर फर्स्ट पेपर की जो पूरी प्लेलिस्ट है वो कंप्लीट हो गई है, एक वीडियो और आएगी आपके यूनिट नंबर एट पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की। उसके बाद एक से लेकर आठ तक की यूनिट्स का जो पूरा निचोड़ होगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का महासंग्राम रिवीजन क्लास दो हज़ार चौबीस पच्चीस एग्जाम के लिए, वो मैं अपलोड कर दूंगी, तो आपको परेशान नहीं होना है। पेपर टू का भी कंप्लीट हो रहा है तो आप उसको भी देखिएगा, चैनल पे हो रहा है, प्लेलिस्ट बनी हुई है। एंड आपके जानकारी में जो भी लोग बी ए फर्स्ट सेमेस्टर या थर्ड सेमेस्टर में हैं, एग्जाम देने वाले हैं इस साल, तो उनके साथ भी हमारे वीडियोस को शेयर कीजिएगा ताकि वो लोग भी अपनी तैयारी अच्छे से करें, क्योंकि हर एक सब्जेक्ट की क्लास हर एक सेमेस्टर की कराई जाती है। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।